नमस्ते दोस्तों, Aaj Suniye वरिष्ठ साहित्यकार संतोष श्रीवास्तव की लिखी हुई कहानी-लावा। संतोष जी हिंदी कथा साहित्य जगत की एक सक्रिय लेखिका हैं। प्रस्तुत है उनकी कहानी मेरी ज़बानी। मैं हूँ सीमा सिंह। कल से दीवारों का पेंट खुरचने में लगे थे कारीगर। उनकी शानदार कोठी बीते कल की कहानी बन चुकी थी। रह गया था तो बस वो कमरा जिसमें पिछले सैंतीस बरसों से वे अपनी हर उदासी, हर हंसी और हर पीड़ा को जी रही थी। शर्त यही थी फिल्म निर्माता से कि पूरी कोठी वे अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बस नहीं करेंगे तो इस कमरे को, जो हॉल की सीढ़ियों से ऊपर चढ़कर बाईं ओर नितांत उनका है। यूनिट के तमाम सदस्यों में सबसे जिम्मेवार लगा था मलय माथुर। मैडम आप निश्चिंत रहिए, हम हॉल की सीढ़ियाँ चढ़ेंगे ही नहीं। हमें तो अंग्रेज़ों के ज़माने को शूट करना है, उसके लिए कोठी का निचला हिस्सा ही काफ़ी है। वे आश्वस्त हुई थीं। ये भी तय हो गया था कि उन्हें जिस रंग की जैसी दीवारें फिल्मों की शूटिंग के लिए चाहिए पेंट कर लें, लेकिन बाद में उसी रंग से पेंट करके देनी होगी जिस रंग की वे थीं। कितनी जद्दोजहद के बाद तो शूटिंग करने देने के लिए तैयार हुई थीं कि फिल्म की कहानी में हीरो की कोठी पहाड़ की ऊंचाई पर है, मेन सड़क से कुछ फरलांग की हरी भरी ढलान को चढ़कर। कोठी के बरामदे से सामने सूर्योदय का नज़ारा दिखता है। हरे भरे ऊंचे ऊंचे दरख्त हैं और पिछवाड़े बहता पहाड़ी नाला है, जिसके दोनों किनारों की चढ़ान पर पीले जंगली फूल हर मौसम में खिले रहते हैं। और ये सब इस कोठी में और कोठी के आसपास है। शूटिंग ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीनों में निपट जाएगी। पूरी फिल्म थोड़ी शूट करनी है उन्हें यहाँ, हीरो की ज़िंदगी के बस चंद साल ही। वे जानती हैं उनके लिए कोठी ईंट पत्थर गारा सीमेंट से बनी निर्जीव वस्तु नहीं है, बल्कि उनका पूरा जीवन है ये कोठी। शांतनु के साथ तेईस वर्ष की उम्र में जब नई नवेली दुल्हन बनकर इस कोठी में प्रवेश किया था, तब से लेकर अब तक सैंतीस वर्षों के उनके लंबे सफ़र को शेयर किया है इस कोठी ने। कहीं कुछ भी तो नहीं बदला इसके रख रखाव और सजावट में। जैसा शांतनु के समय था वैसा ही अब भी है, बस बदली है तो उनकी देह, जो उम्र के साठ वर्षों में बदल ही जाती है। उन्हें कभी अपनी देह से लगाव नहीं रहा, नहीं तो आसन प्राणायाम से बदल नहीं देती। उनके मन में तो उस हादसे के बाद बड़ा क्रूर एहसास जागा था इस देह के लिए। लेकिन और फिर शांतनु के साथ हर बार पत्नी धर्म निभाते हुए अंदर कहीं वे बुरी तरह टूट भी जाती थी। जिस क्षण शांतनु असीम आनंद और संतुष्टि से भरे होते, उनकी आंखों से एक लावा सा फूट पड़ता जो उन्हें झुलसाता हुआ देह की शिराओं में धधकने लगता। वे तड़प उठती और खुद को शांतनु की बाहों से छुड़ा बाथरूम में ठंडे पानी के शावर के नीचे आ खड़ी होती। स्वयं को लावा से छुड़ा पाने में उन्हें घंटा भर तो लग जाता।
लौटती तब तक शांतनु तृप्ति में आकंठ निमग्न गहरी नींद में सोए होते। वे भी लेट जाती, नींद नहीं आती फिर भी। कभी उठकर बालकनी में पड़े झूले पर आ बैठती। सामने सड़क के उस पार लंबे घास के मैदान के बाद चिरौंजी और पलाश के दरख्त अंधेरे में डूबे होते। हालांकि घास का मैदान चूंकि गोल्फ खेलने के लिए उपयोग में लाया जाता था, इसलिए वहाँ सड़क से लगे लैंप पोस्ट थे, कोलतार जैसे काले, जिन पर रोशनी का दूधिया हंडा चमकता रहता। एक बेटा हुआ उनके, माँ बनना चाहा नहीं था उन्होंने, पर शांतनु की इच्छा के आगे सर झुकाना पड़ा उन्हें। जब बेटा गर्भ में था, हर पल वे बिखरी हैं, खुद को समेटना मुश्किल हो जाता। ये बिखराव देह और मन से पिघलते लावे में सना होता। जब वे खुद को समेटती तो लावा छूटता ही नहीं और और चिपकता जाता। उनकी उंगलियों में, उनकी देह पर, देह के रंध्र को ढक लेता लावा। ये क्या, आंखें लाल हो रही हैं तुम्हारी, ब्लड प्रेशर भी हाई है, तुम्हें अपना ख्याल रखना होगा मनु। चेकअप, दवाइयाँ, ब्रीदिंग एक्सरसाइज आदि को नियम से करो। कुछ किताबें ले आऊँगा तुम्हारे लिए। ये कबीर, बली और पाश को पढ़ना छोड़ो, ये कभी दुख को और बढ़ाते हैं। कुछ हल्के फुल्के कविता संग्रह ले आता हूँ तुम्हारे लिए। अब वे कैसे बताएं कि दुख को बढ़ाने वाली कविताएं ही तो रास आती हैं उन्हें। वे पीड़ा इतनी अधिक बढ़ा लेना चाहती हैं कि खुद को भूल जाएं, गर्भ में पलते शिशु को भूल जाएं। वैसे भी इसमें उनका हाथ कहाँ, ये सब तो प्रकृति खुद ही रचती चलती है। जैसे प्रकृति ने कवि मन दिया उन्हें। दीवानगी की हद तक कविता को पोर पोर में रचा बसा महसूस किया था उन्होंने। वो उम्र सपनों की, मोहक उड़ानों की, भ्रमों की छले जाने की थी। और वो छतनारा पीपल का दरख्त जिसकी चिकनी चिकनी पत्तियों से झांकता चांद उनके छोटे से कमरे को उजास से भर देता और फुसफुसाती आवाज़ उन्हें घेर लेती, मनोरमा, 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 मनोरमा। तब वे मीरा के पदों की किताब के खुले पन्नों पर माथा टेक देती। पीपल हवाओं से हरहराता रहता। उस फुसफुसाहट में दम था। मनोरमा शब्द कानों में पड़ते ही तन मन झंझना जाता था। एक मीठी झुरझुरी से देह लरचती रहती पलों घंटों तक। तब धुनती पढ़ने की और संगीत की। बाबूजी ने एक मास्टर घर में ही संगीत सिखाने के लिए बुला दिए थे। अधेड़ उम्र के, लेकिन आंखों से अंधे। हमेशा काला चश्मा उनकी आंखों पर चढ़ा रहता, पर उनके लिए मास्टर जी का अंधापन स्वीकार करना कठिन हो रहा था। वे हारमोनियम पर कोई गलत सुर पर उंगली रख देती तो मास्टर जी बरस देते। वे सकपका जाती। उस सुर पर आधा आधा घंटे रियाज करवाते मास्टर जी। उन्हें कबीर, मीरा, सूर के भजन सीखने थे। मास्टर जी कहते, पहले सरस्वती वंदना और देशभक्ति के गीत सीखो।
एक दिन किवाड़ की दरार से उसी फुसफुसाहट सहित एक पर्ची आ गिरी कमरे में। लिखा था, एरी मैं तो प्रेम दीवानी, मेरो दर्द न जाने कोई, गाकर सुनाओ। जाने क्या हुआ, धुंसी चढ़ गई। जब हारमोनियम लेकर बैठती, वही गीत साधने लगती। पूरा एक हफ्ता लग गया। उस रात आसमान पर घनघोर बादल छाए थे, काले धूसर नारंगी आभा देते डरावने से। हवाएं भी तेज चल रही थीं। पीपल की शाखें लहराते हुए भयभीत कर देने वाली आवाज़ में शोर कर रही थीं। पुराने ज़माने का किले जैसा विशाल घर दो भागों में बटा हुआ, लेकिन बंटवारे के लिए किसी नई दीवार का निर्माण नहीं किया गया था। बस एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने के लिए बने किवाड़ों की सांकलें चढ़ाकर बड़े बड़े ताले जड़ दिए गए थे। किवाड़ों के उस पार साएं साएं डोलती हवा में भी उसकी हल्की सी हलचल अलग महसूस कर रही थी वे। किवाड़ से सटकर आ बैठी वे और हारमोनियम बजाकर गाने लगी, एरी मैं तो प्रेम दीवानी। दीवानों के रंध्र से उस पार की सांसें आहिस्ता आहिस्ता गीत में घुलने लगी। उस पार का कमरा, फर्श और दीवारें उन्हें अपने में समेटे ले रही थीं। मरमरी फर्श पर सुरों की लहरियां लरज लरज जाती। बहुत देर बाद एक मीठा सा शुक्रिया उन तक पहुंचा और वे झंझना गईं सितार के तारों सरीखी। ममता जिज्जी की शादी तय हो गई थी बदायूं में। संगीत के मास्टर जी अब नहीं आते थे। भातखंडे से संगीत विशारद और यूनिवर्सिटी से एमए की डिग्री साथ साथ मिल गई थी उन्हें। अब तो बाबूजी अम्मा से ये भी कहते सुने गए थे कि अच्छा लड़का मिल जाए तो ममता के संग संग ही मनोरमा को भी निपटा दें। रात फिर वही पुकार, मनोरमा, मनोरमा, मनोरमा। वे सहम सी गई थी। सामने चेहरा होता तो होठों पर हथेली रख देती। आहिस्ता, दुनिया को सुनाओगे क्या? जाने कैसे मन की बात यहाँ तक पहुँच गई। किवाड़ों पर उंगलियों की ठक ठक। सुनो, मुझे किसी का डर नहीं, मुझे सिर्फ तुमसे मतलब है। और वे वहीं बैठी बैठी उस पार की दीवारों में अनारकली बन धंसने लगी। बदायूं से क्या तो बारात आई थी, ढेरों बाराती। जो दूल्हे के प्रगाढ़ मित्र थे वे जनवासे में दूल्हे के आसपास ही मंडराते। इधर से पूरी सखियों की टीम तमाम गालियों वाले गाने से लैस डटी थी। उन्होंने धानी रंग का शरारा कुर्ता और घुंघरों वाली पाजेब पहनी थी पैरों में। रात के दो बजे तक जब तक शादी का मुहूर्त नहीं आ गया, जब तक दूल्हे के मंडप में जाने की घड़ी ना आ गई, वे ठुमक ठुमक कर नाचती रहीं और गाती रहीं। और जैसे ही भीड़ मंडप की ओर पलटी तभी वो हादसा। कैमरे ऑन हो गए थे। मुहूर्त शॉट होने के बाद का सीन शूट होने की तैयारी में था। मलय माथुर सीन की एक एक बारीकी कलाकारों को समझाता इधर से उधर हो रहा था। एक लड़का दौड़ दौड़ कर सबको पानी पिला रहा था। शूटिंग देखने वे बालकनी में आ खड़ी हुई। हॉल में कलाकारों का जमघट, कैमरे की तेज़ लाइट में आंखें चुंधिया गईं। रीटेक दो तीन बार होने के बाद शॉट ओके हो गया। मलय माथुर ने हीरोइन को गले से लगा लिया। पूरी यूनिट खुशी में डूब गई। रंगवाला की फिल्म है बॉस, एक एक सीन डूब कर करना होगा। उनकी पिछली फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर करोड़ों बटोरे हैं।
बिरयानी परोस कर सब बतिया रहे थे, बिरयानी और कोल्ड ड्रिंक की बोतलें। ये तो उन्हें बाद में पता चला कि कोल्ड ड्रिंक ड्रिंक में विस्की मिली हुई थी। मलय माथुर ने आवाज़ दी, आइए मैडम, हमारे साथ बिरयानी खाइए। उन्होंने मना कर दिया, नहीं, वे नॉनवेज नहीं खाती। अलबत्ता सलाद, पापड़ और अचार की शीशी उन्होंने नौकर के हाथ भिजवा दी थी। सारे युवा लड़के लड़कियाँ, कमाल का अभिनय, जैसे बॉर्न आर्टिस्ट हों, जोश और उमंग से भरे। अच्छा लग रहा था उन्हें। एक उनका समय था भावुकता भरा। युवा वर्ग नदी, पहाड़, आसमान, चांद सितारों में खोया रहता था। रोमांटिक कवियों, शायरों की पंक्तियां आपस में सुनाकर, गुनगुनाकर रोमांस के नशे में डूबा रहता था। लेकिन आज का युवा वर्ग नितांत अलग, एकदम प्रैक्टिकल। वे भी जोश से भर जाती। यूनिट के आने से पहले ही वे अपने रोज़मर्रा के कामों से निपट जाती और बालकनी में आ बैठती। सोचती, कितनी अलग दुनिया है इनकी। कैमरा, डायलॉग, एक्शन, गीत, संगीत, हंसी मुस्कुराहट, निश्चल उन्मुक्त, जैसे गगन में उड़ते पंछी। न खाने में तामझाम, न कोई दिखावा। काम काम और बस काम। कुछ कर गुजरने की चाह, आसमान को बाहों के इंच टेप से नाप लेने की चाह। और वे लावे के परत पर जिंदगी जीती। शादी से भी इनकार था उन्हें, नहीं करूँगी, मुझे नौकरी करना है, अपने पैरों पर खड़ा होना है, नहीं तो एमए करने का फ़ायदा क्या। बचपना मत करो मनोरमा, इतना अच्छा लड़का मिला है, लाखों का बिजनेस है, ज़िंदगी भर ऐश करोगी। अम्मा ने उनकी ठुड्डी पकड़कर प्यार से कहा था और फिर उनसे छोटी अपनी दो बेटियों को अवश भाव से निहारा था। चार चार बेटियों की पुत्रहीन माँ। अम्मा की कातर निगाहों का सामना नहीं कर पाई वे और मौन स्वीकृति दे अपने कमरे में आकर किवाड़ से टिक गईं। लेकिन किवाड़ों के उस पार सन्नाटा था और इस पार सन्नाटे से सर पटकती तेजी से उठी उनकी भावनाएं। भावनाओं का किर्च किर्च हो फर्श पर बिखरना उन्होंने साफ महसूसा था। बेटे के जन्म के बाद ही उन्हें बदल जाना चाहिए था, ममता से घर भर जाना चाहिए था, पर वे तो पत्थर हो चुकी थी उस हादसे के बाद। हाँ, पत्थरों के नीचे लावा जरूर दबाए थी जो अब तक सुलग उठता। सुलग उठती उनकी शिराएं, तप्त पिघलता लावा, सैंतीस वर्षों से। सैंतीस क्यों, बल्कि अड़तालीस वर्षों से इस पिघलते लावे में अपनी नर्म मुलायम देह ले बरी हैं वे। इसी देह को तो घसीटा था उन्होंने। ममता जिज्जी की शादी के दौरान जब दूल्हे को लिए भीड़ मंडप की ओर जा रही थी, किसी के मजबूत हाथों ने उनकी कलाई पकड़कर घसीट लिया था उन्हें जनवासे से लगी एक एकांत कोठरी में। शक्कर के बोरों और घी के कनस्तरों से अटी थी कोठरिया, वहीं उन्हें पटक कर उनकी नर्म मुलायम देह को खरोंचे डाल रहे थे दो अजनबी हाथ।
जनवासा एकदम सूना हो चुका था। उन्होंने चीखना चाहा था, एन तभी उनका दुपट्टा उनके मुंह में ठूस दिया गया था और वे पिसती रही थीं, जैसे वक्त थम सा गया हो, जो बीत जाने का नाम ही नहीं ले रहा हो। उनकी पूरी देह गर्म लावे में धसी जा रही हो। बड़ी देर बाद कोठरिया के बाहर आहट और उनके नाम की पुकार सुन कोठरिया का दरवाज़ा खुला और जनवासे से आती तेज रोशनी में वो घिनौना चेहरा अक्स हो गया उनकी पत्थर होती देह पर, जैसे खुरच खुरच कर वक्त ने चिन्हित कर दिया हो वो चेहरा। अब वो कभी नहीं मिटेगा। पत्थर पर खुदे चिन्ह मिटते कहाँ हैं? अपनी खरोंच लिए सदियों ओले बरसते झेलते अमिट रहते हैं। मनोरमा जिज्जी, आप यहाँ क्या कर रही हो? उधर सब आपको ढूंढ रहे हैं, चलो जल्दी चलो, दूल्हे के जूते हम लोगों ने छुपा दिए हैं। वे अपनी पत्थर देह छोटी बहन के संग घसीटती सी चलने लगी। क्या हुआ, गिर गई थी क्या? ये गले पर खरोंचे कैसी? इसके पहले कि छोटी बहन इन खरोंचों में से किसी कहानी को ढूंढने की कोशिश करे, उन्होंने दुपट्टे से अच्छी तरह गर्दन ढक ली, छाती में उठा आंसुओं का बवंडर वहीं घोट डाला और दृढ़ता से बोली, कुछ नहीं हुआ मुझे, जल्दी चलो। ममता जिज्जी की विदाई उनके मिट जाने की पहली सुबह को ही हो गई थी। धारों धार रोती रही थी वे जिज्जी से लिपट कर, तमाम मौसियों बुआओं से लिपट कर, जैसे उन्हीं की विदा हो रही हो। अम्मा ने चौंक कर बाहों में समेट लिया था। क्या हुआ पगली, अरे आ जाएगी हफ्ते भर में ममता। लेकिन रोना है कि थमता नहीं। एक तूफान उठा था मन में, जिसने उनके सपनों आकांक्षाओं की सारी कोपलें नष्ट कर पेड़ ठूंठ कर दिए थे। जिंदगी की राह में लुट गई वे। ये लूट अब वे दोबारा नहीं कमा सकती, वापस नहीं पा सकती, जैसे शरीर से एक अंग ही कट गया हो। रात किवाड़ों की दरार से फुसफुसाहट तैरती रही, मनोरमा मनोरमा, जैसे किसी ने सहानुभूति का हाथ रख दिया हो पीठ पे। मनोरमा मैं हूं ना। रो रो कर हलकान हुई जा रही हूँ। और वे फूट फूट कर रो रही थी। उनके होंठ कांपे थे। अब तो मैं मिट गई, अब किसी के होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है। हफ्तों उनकी आंखें गुड़हल सी लाल रहीं, बात बात पर आंसू छलक पड़ते। यूं किताब पढ़ते नींद से आंखें झपक जाती थीं और जब बिस्तर पर पहुंचती नींद कोसों दूर छिटक जाती। वे अपना दर्द, बेचैनी, पीड़ा सब मन में जब्त किए जाने की आदत डाल रही थीं। उनके सूखे मुरझाए चेहरे की वजह सबने ममता से बिछड़ना मानी और ये तय पाया कि जल्दी से जल्दी मनोरमा की शादी भी कर दी जाए। घर में शादी की दबी ढकी बातें सुन वे आहत हुई थीं। शादी नाम से ही लगता धोखा दे रही हैं वे अपने जीवन साथी को। ईमानदारी की बात तो ये है कि यह हादसा भी पहले से बता दिया जाना चाहिए, जैसे ज़िंदगी के और हादसे बता दिए जाते हैं। एमए का आखिरी पेपर देकर अपने कमरे में पाँव रखा ही था कि किवाड़ के उस ओर से लात घूंसों की आवाज़ें, मौन सन्नाटे में दहाड़ता मर्दाना स्वर, इश्क लड़ाएंगे बरखुरदार, हम समझ रहे हैं इधर घंटों घुसे पढ़ाई कर रहे हैं साहबजादे, कल ही अपना बोरिया बिस्तर बांधो तो मैं बेंगलोर भाई साहब की देख रेख में हॉस्टल में रहकर पढ़ाई पूरी करनी है।
फिर काफ़ी देर बाद बोझिल सन्नाटा रहा। वे भी चुपचाप अपने पलंग पर धसी तनी सांस रोके लेटी रहीं। थोड़ी देर बाद फिर वही फुसफुसाहट, लेकिन अब की बार आत्मविश्वास से भरी और स्पष्ट। सुनो मनोरमा, मेरा इंतज़ार करना। दो साल में जब इंजीनियर बनकर लौटूंगा तो इस किवाड़ पर पड़े भारी भरकम ताले की चाबी भी साथ लाऊंगा। मेरा इंतज़ार करना। वे वैसी ही सीधी तनी लेटी रहीं। सन्नाटा फिर से लौट आया और तेजी से पसरने लगा। शांतनु अब नहीं रहे। बेटा भी बहू के साथ लंदन जा बसा है। बस वे हैं और ये कोठी जो उनके जीवन के प्रत्येक क्षण की साक्षी, उनकी निहायत अपनी है। शूटिंग के तीन महीने होने को आए। आखिरी शूट के लिए रंगवाला भी आने वाले हैं। मैडम, आज आखिरी शूट है, उसके बाद एक गेट टुगेदर रखेंगे, तब आप हमारे साथ होंगी, प्रॉमिस? वे मुस्कुरा पड़ी। शूट के लिए तमाम कैमरे तैयार किए जा रहे हैं। उनका संगमरमर का बाथरूम, टब, टब में ऊपर तक झाग ही झाग। हीरोइन टब में बैठी नहा रही होगी, पृष्ठभूमि में गाना चलेगा और गाना रुकते ही गोलियां चलने की आवाज़। अंग्रेज़ों ने पूरी कोठी घेर ली होगी। कैमरे की लाइट्स ऑन। चकाचौंध में उन्होंने जिस शख्स को हॉल में प्रवेश करते देखा और यूनिट के लोग जिन्हें रंगवाला जी संबोधित कर रहे थे, वो वो तो वही। पिघलने लगा देह पर खुदा शिलालेख। अक्स हुआ वो घिनौना चेहरा पूरी क्रूरता से कसमसा उठा। अड़तीस सालों में एक क्षण भी तो नहीं भूल पाई हैं वे इस चेहरे को, जैसे अड़तीस सालों से बंद पड़ी कोठरिया में एक बार फिर खींच ली गई हों वे। उनकी देह पर उसकी कठोर उंगलियों के निशान गहरे उभर आए थे। नाखूनों से डाली गई खरोंचों पर लहू छलक आया हो और मुंह में ठुसे दुपट्टे से घुटती सांसों को बिखरता साफ महसूस कर रही हूँ। भले ही चेहरे पर ढलती उम्र ने अपनी छाप छोड़ दी है, आंखों पर चश्मा चढ़ाया है, सिर के बाल झड़कर गंजी चांद जिंदगी को खिजा में बदलने का भुगतान है मानो, फिर भी कैसे भूल सकती हैं वे ये चेहरा। सहसा वे बालकनी के झूले पर बैठी बैठी ढह गईं। तभी गोलियां चली, शॉट ओके हुआ और शैंपेन की बोतलें खुल गईं। मलय उन्हें ढूंढता तीन महीनों में पहली बार हॉल की सीढ़ियां चढ़ रहा था। उन्हें झूले पर नीम बेहोशी में पा सकपका गया। मैडम क्या हुआ? रात देर तक पार्टी चली। पूरी यूनिट विदा ले चुकी थी। बस मलय था और कोठी की दीवारों को जैसी की तैसी पेंट करने को कुछ कारीगर। अब कैसी तबीयत है मैडम? सर आपसे मिलना चाहते थे। ठीक हूँ मलय जी, पेंट मत कराइए दीवारों पर, इन्हें ऐसे ही रहने दीजिए, याद बनी रहेगी कि इधर कभी शूटिंग हुई थी आपके सर की फिल्म की। ओके thanks, आपको कोऑपरेशन के लिए वेरी थैंक्स मैडम। पूरी यूनिट विदा हो चुकी थी। तीन महीनों की चहल पहल के बाद सूना हॉल दहशत फैला रहा था। तमाम दीवारों पर पड़ी खरोंचें अड़तीस वर्षों का अंतराल लांघ ऐन उनके सामने थी। गरम उबलते लावे का देह से उठता रिसाव उन्हें झंझोड़ गया था। वे तड़प उठी थीं, दोबारा उसी हादसे में उसी व्यक्ति की गिरफ्त में स्वयं को पा।
अभी आप सुन रहे थे संतोष श्रीवास्तव जी की लिखी हुई कहानी लावा। बलात्कार का दंश किस तरह स्त्री की कोमल भावनाओं को बिल्कुल कुचल कर जीवन भर उसको अपनी चुभन देता रहता है, ये कहानी सुनकर आपको महसूस हुआ होगा। दुनिया की कोई भी अदालत उस तकलीफ़ को दूर नहीं कर सकती। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। हिंदी की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करना भी भूलिएगा मत। बहुत बहुत धन्यवाद।